नमस्कार बच्चों, आज की हमारी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की क्लास में हम Excel का रिवीजन करेंगे, जो कि हमने आ, कुछ क्लासेस से स्टार्ट किया है। हमारी जो यूनिट फर्स्ट है रिवाइज सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो उसमें यूनिट फर्स्ट जो है उसके फर्स्ट थ्री चैप्टर्स जो हैं वो Excel पे हैं। तो हमने कल देखा था कि क्या डिफरेंस है वर्ड और Excel में, क्या अंतर है दोनों के बीच, और डॉक्यूमेंट्स में क्या क्या चीज़ें होती हैं, और यहाँ जो हम स्प्रेडशीट तैयार करते हैं, वर्कबुक में काम करते हैं, तो क्या अंतर है, ये हमने डिस्कस किया था। और आ, हमें पता चल भाई हमने ये रिवाइज कर लिया कि Excel में किस तरह से लुक एंड फील आपको मिलेगा, आप किस तरह से डेटा एंटर करेंगे, और साथ ही साथ हम डेटा फॉर्मेटिंग जो है उसको भी हमने रिवाइज किया था। हम बता सकते हैं कि डेटा का टाइप क्या हो, डेटा का फॉन्ट क्या हो, जो हमारा सेल में डेटा है, हम बेसिकली सेल को फॉर्मेट करते हैं, राइट। तो कल हम सेल फॉर्मेटिंग ही डिस्कस कर रहे थे, उसको अभी और एक बार हम यहाँ पर देखेंगे, कंटिन्यू करेंगे, और फिर उसके बाद हम सीरीज क्रिएट करना सीखेंगे। जैसे अगर हमें कोई नंबर सीरीज जनरेट करनी हो या किसी भी तरह की सीरीज, मान लीजिए मेरे को टू फोर सिक्स ऐसे टू टू नंबर्स के गैप से कोई सीरीज जनरेट करनी है, या आ, हमें ए बी सी डी या रोमन नंबर्स के वन टू थ्री फोर हैं, इस तरह से कोई भी लाइक संडे मंडे या जनवरी फरवरी, ये जो सीरीज हैं अलग अलग, ये जनरेट हम कर सकते हैं अपनी स्प्रेडशीट में। तो वो सीखेंगे और फॉर्मूलाज कैसे लिखते हैं, छोटे छोटे कैलकुलेशंस हम कैसे कर सकते हैं, वो चीज़ जानेंगे, राइट। तो जब हम किसी सेल पर क्लिक करते हैं तो वो सेल सेलेक्ट हो जाता है, और फिर राइट क्लिक करने पर हमें शॉर्टकट मेन्यू में हम आ, हमारे पास ऑप्शन आता है कि हम उसको सेल को फॉर्मेट कर सकते हैं, राइट। तो फॉर्मेट करने में हमारे पास जो डायलॉग बॉक्स आएगा उसमें एक टैब है नंबर का। नंबर में हम क्या बताते हैं, इस टैब पर हम क्लिक करेंगे तो हम बता सकते हैं कि इस सेल में, या ये तो एक सेल की बात हुई, मान लीजिए मैंने टेन कॉन्जिक्यूटिव सेल सेलेक्ट कर लिए। कॉन्जिक्यूटिव मतलब कि जैसे ये सेल है, इसके बिल्कुल जो साथ वाले सेल्स हैं वो हमने सेलेक्ट कर लिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये ए वन है, तो इस तरह से ये कंटिन्यूएशन में हमने सेल सेलेक्ट कर लिए हैं। तो इन सारे सेल्स को सेलेक्ट करके जब हम राइट क्लिक करेंगे तो इन सारे सेल्स की एक साथ हम फॉर्मेटिंग कर सकते हैं।
राइट। डॉक्यूमेंट में भी यही होता था, अगर हम चार पैराग्राफ एक साथ सेलेक्ट कर लेंगे तो उन चारों पर हम एडिटिंग फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, राइट। यानी कि जो भी हमने सेलेक्ट किया है उस पर हम एडिटिंग फॉर्मेटिंग परफॉर्म करते हैं। तो यहाँ भी हम एक सेल या एक साथ कई सारे सेल सेलेक्ट कर सकते हैं, कॉन्जिक्यूटिव भी हो सकते हैं और अलग-अलग लोकेशन के भी हो सकते हैं। तो एक तो हम बताते हैं नंबर टैब है हमारे पास, जिसमें हम बताते हैं कि इस ये जो सेल हमने सेलेक्ट किया है इसमें डेटा किस टाइप का होगा। डेटा का टाइप अर्थात उसमें नंबर है कोई, या डेट है, या कोई टेक्स्ट है। नंबर भी है तो क्या कोई नेगेटिव नंबर है, कोई डेसिमल नंबर है, या कोई परसेंटेज वाला नंबर है, या हमें डॉलर साइन के साथ लिखना है कुछ, इस तरह से अलग-अलग जो नंबर्स की फॉर्मेट होते हैं वो आप बता सकते हैं। डेट हमें किस तरह से लिखनी है, डेट जो है उसको लिखने के कई तरीके होते हैं। लाइक कई लोग इस तरह से लिखते हैं, जैसे हमने लिखा one four two zero two one, या कुछ लोग इस तरह से लिखते हैं कि जैसे मंथ का नाम आया पहले अप्रैल zero one two zero two one, या बीच में कॉमा। तो अलग-अलग स्टाइल्स होती हैं डेट की, तो वो आप बता सकते हैं। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जैसे अलग-अलग जो टैब्स हैं, लाइक फॉन्ट बताना है, उसके बॉर्डर्स कैसे हों वो बताना है, वो सब चीजें आप करते आए हैं और कर सकते हैं। लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि डेटा जो है वो किस तरह का है, क्योंकि जब आप कैलकुलेशंस परफॉर्म करेंगे तो ये मैटर करेगा कि जिस डेटा पर आप कैलकुलेशंस परफॉर्म कर रहे हैं वो किस टाइप का है। आप एबीसीडी पर कभी प्लस माइनस करते हैं? नहीं करते। अगर करते हैं तो वो प्लस माइनस अलग तरह से होता है। जैसे मैंने लिखा T R plus R E, तो यहां पे ये क्या है, ये टेक्स्ट है। टेक्स्ट पर जब मैं प्लस करूंगी तो ये क्या हो जाएगा, कंकैट हो जाएगा, ये ये बन जाएगा। या लेट से यहाँ पे डबल ई है तो ये ट्री बन जाएगा। ओके, तो टेक्स्ट पर कैलकुलेशन अलग तरह से होती है, नंबर पे अलग तरह से होती है, तो इसलिए डेटा किस तरह का है ये बताना बहुत इंपॉर्टेंट है। और हम जब इस तरह से कोई चीज कर रहे हैं तो ये बहुत अच्छा है कि हम जैसे हमने मार्क्स लिख रहे हैं, हमें पता है हम कुछ सेल्स हैं उनमें मार्क्स लिखने वाले हैं, तो पहले से ही हम उन सेल्स को सेलेक्ट करके उनका जो फॉर्मेट है, उनका जो डेटा का जो टाइप है वो बता दें। ठीक है, तो इससे हमारा डेटा सही दिखेगा भी और उस पर आगे कैलकुलेशंस भी सही से परफॉर्म होंगी। इस चीज का हमें ध्यान रखना है। तो एक बार हम यहाँ पर अपना स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर ओपन करते हैं और फॉन्ट देख लेते हैं, फॉर्मेटिंग कर लेते हैं, नंबर ये डेटा टाइप किस तरह से बताते हैं वो, और सीरीज जनरेट करते हैं।
ऑल प्रोग्राम्स पे जाके हम ऑफिस पैकेज में से चुनेंगे Excel. और अगर हमें अपनी पुरानी फाइल जो हमने कल बनाई थी वो ओपन कर लेते हैं, ठीक है। तो ये जैसे हमारे सेल हैं, अब यहाँ पर हम मार्क्स एंटर करने वाले हैं, तो हमने यहाँ पर ये सेल्स को सेलेक्ट कर लिया और राइट क्लिक करा। राइट क्लिक करके यहाँ पर शॉर्टकट मेन्यू में ऑप्शन आ रहा है फॉर्मेट सेल। फॉर्मेट सेल में गए तो हमारे पास अलग-अलग फॉर्मेट सेल के इस डायलॉग बॉक्स में टैब्स हैं, नंबर है ना, जहां से हम डेटा किस तरह का है इन सेल्स में वो बताएंगे। अलाइनमेंट हमने करा ही था, अलाइनमेंट में हम यहाँ पर wrap text, shrink to fit, मतलब सेल में जो भी टेक्स्ट है उसको इतना श्रिंक कर दें कि उस सेल में फिट हो जाए, वो कर सकते हैं। हम कुछ सेल्स को मर्ज कर सकते हैं जो हमने मर्ज एंड सेंटर से किया था। ये सारी चीजें हम यहाँ से करते हैं। फॉन्ट संबंधित सेटिंग्स कर सकते हैं, बॉर्डर्स, फिल, ये सब हमने डिस्कस कर लिया था। तो नंबर पर एक बार और फोकस करते हैं। ये देखिए इसमें अलग-अलग कैटेगरीज आ रही हैं, नंबर, करेंसी, अकाउंटिंग, मतलब किस तरह का आप सेल का टाइप रखना चाहते हैं, उसका डेटा किस तरह का होगा। अगर उसमें कोई डेट है, let's say date of joining, date of birth, तो फिर आप उसका, अ, कैटेगरी कौन सी चुनेंगे, डेट। और डेट में भी देखिए ये अलग-अलग आ रही हैं आपके पास, किस तरह से आप लिखना चाहते हैं। टाइम, परसेंटेज, है ना, ये सारी अलग-अलग तरह की हमारे पास कैटेगरीज आ रही हैं। टेक्स्ट है तो हम टेक्स्ट चुन लेंगे। अब हमने जैसे मार्क्स दिए हुए हैं, हम अगर इसको टेक्स्ट चुन लेंगे तो ये एज अ टेक्स्ट ट्रीट होगा। तो हमें क्या रखना है, नंबर, और नंबर भी कैसा, डेसिमल प्लेस, और इसमें बता सकते हैं कि नेगेटिव नंबर्स अलाउड हैं नहीं हैं, ये सब चीज करके हम ओके करेंगे। तो इस तरह से हमने इसका डेटा जो यहाँ पर एंटर होने वाला है उसका फॉर्मेट बता दिया, ठीक है। तो ये इस तरह से होता है। अब सीरीज पर फोकस करते हैं। तो सीरीज हमने जैसे यहाँ पे जनरेट करी थी, हमने केवल लिखा वन, और उसके बाद अगर हमें सौ, दो सौ कितना भी लिखना है, टाइप करने की जरूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, इस नंबर को हमने चुना, लेट से यहाँ पर इसको हटा देते हैं हम एक बार। तो जैसे यहाँ लिखा हुआ है वन, मान लीजिए ये सीरियल नंबर है, है ना, यहाँ पर सीरियल नंबर। अब सीरियल नंबर हमें जनरेट करने हैं वन टू थ्री फोर, वन हमने लिखा, बाकी हमें लिखने की जरूरत नहीं है। अगर हजार रिकॉर्ड्स भी हैं तो हमें मैनुअली टाइप करने की जरूरत नहीं है। हम क्या करेंगे, जब हम सेल को सेलेक्ट करते हैं तो सेल के जो राइट हैंड साइड, अ, बॉटम में हमें एक चिन्ह नजर आता है जो कि प्लस का होता है। तो इस पर जब आप माउस लेके जाएंगे तो आप देखिएगा कि माउस का जो पॉइंटर है वो भी अलग टाइप का दिखाई दे रहा है। इसको बोलते हैं फिल हैंडलर। अब यहां से जब आप ड्रैग करेंगे, एक तो तरीका है ड्रैग करेंगे सिंपली तो कॉपी हो जाएगा डेटा, और अगर आपने कंट्रोल की दबा के रखी और आगे इसको ड्रैग किया तो आपकी सीरीज जनरेट हो जाएगी। ये देखिए आगे यहाँ पर वन टू थ्री फोर की सीरीज पूरे एटीन तक मैंने ड्रैग किया तो ए वन से लेकर एटीन तक नंबर्स जो है वो हो गए। तो एक बस ड्रैग करके क्लिक करना है और सीरीज जनरेट हो जाएगी, चाहे वो हजार नंबर हो चाहे दो हजार, हमें मैनुअली लिखने की जरूरत नहीं है। और भी कई तरह की सीरीज होती हैं, मैं आपको बताती हूँ। जैसे कि लेट से मैंने यहाँ पर लिखा, एक हम दूसरी शीट ले लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर मैंने लिखा टू और यहाँ पे मैंने लिखा फोर, ठीक है, दोनों को सेलेक्ट कर लिया। अब की बार हम इसको आगे बढ़ाएंगे और अब हम कंट्रोल की भी नहीं दबा रहे हैं। ये देखिए टू, फोर, सिक्स, एट, टेन, ट्वेल्व, अपने आप ये पूरी सीरीज जनरेट हो गई। अगर मैं टू को सिंपली ड्रैग कर दूंगी तो, तो क्या होगा, कॉपी हो जाएगा। लेकिन इस टू को मैंने कंट्रोल के साथ किया तो सीरीज जनरेट हो जाएगी। और अगर मैंने दो नंबर लिख दिए, फॉर एग्जाम्पल यहां मैंने लिखा फोर और फिर मैंने लिखा सेवन। अब मैंने फोर और सेवन दोनों को सेलेक्ट कर लिया तो दोनों में जो अंतर है, दोनों नंबर जो आपने सेलेक्ट किए हैं उनमें जो अंतर है उसके साथ जब आप आगे बढ़ेंगे, ये देखिए ये इस तरह से आ रहा है, four, seven, then ten, thirteen, sixteen, nineteen, twenty two, twenty five and twenty eight. तो ये सीरीज हमारी इस तरह से जनरेट हो सकती है। आपको दो नंबर्स जो आप बताएंगे फर्स्ट और सेकंड, उसके बेसिस पर आपकी आगे की सीरीज जनरेट हो जाती है। आपको जहां से भी स्टार्ट करना है, लेट से अगर आपको वन से स्टार्ट करना है, जैसे मैंने यहां लिखा वन एंड थ्री, दोनों नंबर को सेलेक्ट करेंगे, फिल हैंडलर से ड्रैग करेंगे तो जो हमने दो नंबर्स दिए हैं उन्हीं के अनुसार हमारी आगे की सीरीज जनरेट हो जाएगी। तो ये तो हुई हमारी नंबर सीरीज। अब जैसे मैंने आपको बोला था कि मैंने ए लिखा, अब इसको ड्रैग करते हैं तो ये तो सिंपली क्या हो गया, ए बी ए ए कॉपी हो गया। अब ए हमने लिया और कंट्रोल की दबाते हैं ठीक है, तो यहाँ पर जो सीरीज है वो बनी हुई नहीं है। एक्चुअली हमारे यहाँ पर जो ये Excel है इसमें कुछ कस्टम सीरीज होती हैं, तो ए ए वाली सीरीज हमारी नहीं आ रही, उसको हम अभी बना देंगे। और एक दो और चेक कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने लिखा मंडे, ये देखिए हमने लिखा मंडे और आगे बढ़ा इस सीरीज को तो आ गया ट्यूसडे, then Wednesday, Thursday, है ना। ये डेटा सेल से बाहर निकल रहा है तो इसकी विड्थ हम बढ़ा रहे हैं ताकि ये आप पूरा देख सकें। ठीक है, तो ये आ गया। यहाँ पर हमने लिखा जे ए एन जैन, इसको ड्रैग करके देखते हैं अगर इस तरह की सीरीज हो। ये देखिए जे ए एन लिखा तो आ गया एफ ई बी यानी कि फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर। आगे सितंबर को और आगे बढ़ाना है तो इस तरह से हम ड्रैग करते जाएंगे। अपने आप जैसे ही दिसंबर आया, नेक्स्ट हमने आगे करा तो जनवरी आ गया। और अगर हम फुल लिखते, जैसे अब यहां पर हमने जे कैपिटल दिया है, या हम फुल लिख देते हैं जनवरी, ये भी करके देखते हैं। ये देखिए जनवरी, फरवरी, मार्च, और अब पूरा पूरा आ रहा है। हमने पहले जे ए एन लिखा था तो ये थ्री लेटर्स एब्रीविएटेड फॉर्म आई थी मंथ्स नेम की, और अब कैसे आ रही है, अब फुल आ रहा है जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, और पूरा हमारा दिसंबर के बाद हमने देखा तो आ गया जनवरी। ठीक है, ये आ, फुल दिखाई क्यों नहीं दे रहे, क्योंकि विड्थ कम है। ऐसे विड्थ आप करेंगे सही तो दिखाई दे जाएगा आपका डेटा, राइट। तो ये देखिए ये सीरीज कहलाती हैं। इसी तरह से ए बी सी डी की भी सीरीज जनरेट हो जाती है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि Excel में हमारे पास कस्टम सीरीज हैं और उन सीरीज की वजह से यहाँ पर सीरीज जनरेट हो पा रही हैं। तो हम चाहें तो Excel के ऑप्शंस में जाकर देख सकते हैं। यहाँ पर पॉपुलर एक ये टैब आ रहा है, इसमें है एडिट कस्टम लिस्ट। ये जो हम लिस्ट जनरेट कर रहे थे वो इसी कस्टम लिस्ट से आती है। वन टू थ्री फोर वाली नहीं, जो वीक डेज की है और जनवरी फरवरी यानी कि मंथ्स नेम की है। ठीक है, तो इस तरह की नई सीरीज हम खुद भी जनरेट कर सकते हैं। जैसे ए बी सी डी की सीरीज नहीं आ रही ना, तो हम क्या करेंगे, हम नई सीरीज जनरेट कर सकते हैं। तो न्यू लिस्ट पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप कॉमा से सेपरेट करते हुए ये बना सकते हैं। ये देखिए मैं यहाँ पर टाइप कर रही हूँ, ये पूरी सीरीज हमने यहाँ पर बना दी और इसको हमने कर दिया ऐड, तो ये सीरीज यहाँ पर ऐड हो गई। अब ओके करते हैं इसको, ओके। अब देखिए यहाँ मैंने लिखा ए और फिल हैंडलर सेल को सेलेक्ट करते हैं तो बिल्कुल लास्ट में यहाँ राइट हैंड साइड कॉर्नर में हमें क्या मिलता है, फिल हैंडलर। ड्रैग करते हैं, ये देखिए आ गई ना सीरीज। पहले नहीं आ रही थी क्योंकि वहां एडिट, वहां पर इसकी एंट्री नहीं थी। A B C D E F, अगर मैंने कैपिटल में लिखा तो कैपिटल में आ रहा है, स्मॉल में लिख रही हूं तो स्मॉल में आ रहा है, राइट। तो ये कैसे किया एक बार और देख लीजिए। हम ऑफिस बटन पे क्लिक करेंगे, एक्सेल के ऑप्शंस में एक कैटेगरी यहाँ पर आ रही है टॉप पर, पॉपुलर, पॉपुलर then formulas है ना, तो पॉपुलर में हम गए थे, वहां पर आता है कस्टम लिस्ट और यहाँ पर देखिए संडे मंडे यानी वीकडेज की लिस्ट ऐड है, मंथ्स नेम की लिस्ट ऐड है और हमने एबीसीडी की भी कर दी। अगर ऐसी कोई भी हमें लिस्ट बनानी है, ये न्यू लिस्ट आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एंट्री कर देंगे और ऐड बटन पे क्लिक कर देंगे तो वो ऐड हो जाएगी हमारी लिस्ट। ठीक है, जैसे रोमन नंबर्स की लिस्ट ऐड करनी है, चलिए करके देखते हैं। वन और टू, then three, then four लिख दिया हमने, then five, six, seven, eight, nine, ten और इस तरह से हम कंटिन्यू कर सकते हैं। चलिए इतना टेन तक हम करते हैं, इसको ऐड कर देते हैं। ऐड बटन पे क्लिक करेंगे, ये ऐड हो गई। ओके करें और यहाँ भी ओके करके, और जैसे मैंने यहाँ पे लिखा वन लिखा है, अब आप इसको ड्रैग करेंगे इस तरह से। ड्रैग का मतलब होता है माउस का लेफ्ट बटन दबा के आगे बढ़ना है, या तो नीचे या फिर राइट हैंड साइड। ये देखिए आ गया वन टू थ्री फोर। तो ये कस्टम लिस्ट है, कौन कौन सी, वीकडेज की, मंथ्स के नेम की, एबीसीडी, रोमन नंबर्स वाले वन टू थ्री फोर, ये इस तरह से। बाकी जो ये मैंने आपको नंबर सीरीज बताई ये आप खुद आ, कर सकते हैं।
आप दो नंबर लिखेंगे, दोनों को सेलेक्ट करेंगे और फिर हैंडलर से जब ड्रैग करेंगे तो आपने जो दो नंबर्स लिखे हैं उनके अनुसार आपकी आगे की सीरीज जनरेट हो जाएगी। तो आपको अगर मान लीजिए टेबल्स डिस्प्ले करनी है या किसी भी तरह की नंबर सीरीज आपको लिखनी है तो आप आसानी से यहाँ पे लिख सकते हैं। और सीरियल नंबर लिखने हैं तो भी आसान है, आप वन लिख दीजिए या आपको फाइव से स्टार्ट करना है, फाइव लिखने के बाद जब आप ड्रैग करेंगे, कंट्रोल की दबा के रखेंगे तो सिक्स सेवन एट कितना भी नंबर तक आपको करना है आप कर सकते हैं, राइट। तो ये तरह तरह की सीरीज हैं जो आप Excel में मेंटेन करते हैं। चलिए बच्चों यहाँ पर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से आने के बाद क्लास को कंटिन्यू करेंगे।
चलिए बच्चों, ब्रेक हमने ले लिया, क्लास को आगे बढ़ाते हैं। तो हमने आ, सेल का जो टाइप है, सेल पे फॉर्मेटिंग वो भी सीख लिया, सीरीज जनरेट करना सीख लिया। अब हम बात करते हैं फॉर्मूलाज जो हम लिखते हैं उसकी, कि अगर हम आ, कोई कैलकुलेशन करना चाहते हैं तो वो कैसे करेंगे। किसी भी तरह की कैलकुलेशन करनी है, जैसे मान लीजिए अभी दो नंबर्स का सम करना है, हम सेल में जाएंगे और जैसे हम डेटा लिखते हैं तो हम क्या लिखते हैं, जैसे सेल पर क्लिक किया, डबल क्लिक करके फाइव, फिफ्टी फोर, टू थाउजेंड जो भी कुछ लिखना है वो लिखते हैं ना डेटा। अब यहाँ पर जब हमें कैलकुलेशन करनी है तो हम सेल में लिखेंगे equals to, formula starts with equals to, फॉर्मूले की स्टार्टिंग होती है इक्वल्स टू से, तो ये लिखेंगे आप। उसके बाद आपको जो भी कुछ करना है, लाइक आपको फाइव प्लस सिक्स करना है, ये करेंगे और एंटर की दबा देंगे, तो आप देखेंगे कि आपको सेल में रिजल्ट नजर आएगा फाइव प्लस सिक्स यानी इलेवन नजर आएगा। आप उस सेल पर क्लिक करेंगे तो फॉर्मूला बार में आपको क्या नजर आएगा, फॉर्मूला। आप सेल पर डबल क्लिक करके भी फॉर्मूला को एडिट कर सकते हैं, फॉर्मूला बार में भी जाकर आप फॉर्मूला एडिट कर सकते हैं। इसी तरह से कुछ भी आपको करना है, जैसे आपने कहा two into three plus six into five, जो भी आपकी कैलकुलेशन है आप ब्रैकेट में लिख के करना चाहते हैं कुछ, है ना, आप जैसे चाहे। बस आपको क्या ध्यान रखना है कि फॉर्मूला जो है, फॉर्मूला या कैलकुलेशन जो आपको करनी है स्टार्ट्स with equals to. इस चीज का ध्यान रखना है, जैसे ही आप इक्वल्स टू लिखेंगे Excel समझ जाएगा कि आप यहाँ पर कुछ कैलकुलेशन कर रहे हैं, आप सिंपल डेटा या कोई सिंपल टेक्स्ट नहीं दे रहे। इक्वल्स टू लिखते ही ये उस पर वर्क करना शुरू कर देता है और जैसे ही आपने एंटर दिया, ये जो भी आपने बड़ी से बड़ी कैलकुलेशन, बड़े से बड़ा फॉर्मूला जो भी है आपका, आप लिख सकते हैं। अब यहां पर आप देखिए हमने लिखा है फाइव सिक्स टू थ्री। तो आ, अब आपको पता है आ, जैसे ये प्लस माइनस इनटू डिवाइड या जो भी है, ये सब हमारे क्या कहलाते हैं, ऑपरेटर्स, है ना, जो कि क्या परफॉर्म करते हैं, कुछ ऑपरेशन करते हैं, प्लस एडिशन करना, सब्ट्रैक्शन करना, ठीक है। ऐसे बहुत तरह तरह के ऑपरेटर्स होते हैं अलग अलग वर्क के लिए, ठीक है। ये तो बेसिक है हमारे जो अरिथमेटिक कैलकुलेशन में हम काम में लेते हैं। अब आ, हमने लिखा फाइव सिक्स टू थ्री, ये क्या है, ये आ, कहलाते हैं, आप इनको क्या बोलते हैं, नंबर बोलते हैं, है ना। तो ये कैसे नंबर हैं, कांस्टेंट हैं, कांस्टेंट नंबर्स हैं, है ना। इसका क्या मतलब हुआ, कांस्टेंट नंबर का क्या मतलब हुआ, कांस्टेंट नंबर का मतलब हुआ कि फाइव का मतलब फाइव ही रहेगा, ये कुछ और नहीं हो जाएगा, ठीक है। सिक्स का मतलब सिक्स ही है, फाइव प्लस सिक्स लिखा है तो फाइव प्लस सिक्स ही होगा। इसी तरह से जैसे मैंने लिखा T R plus E E और एंटर की दबा दी तो हमें मिल गया टी आर ई ई, क्योंकि ये क्या है, ये हमारा है टेक्स्ट कॉन्स्टेंट्स, कॉन्स्टेंट्स हैं ये, है ना। मतलब टी आर मतलब टी आर ही होगा, उसका कोई और मतलब नहीं होगा। तो ये कॉन्स्टेंट्स हैं, A B C D one two three four, ये भी जो भी चीजें ये सब कॉन्स्टेंट्स हैं। तो आप फॉर्मूले में कांस्टेंट लिख सकते हैं या फिर आप फॉर्मूला जो आप यहाँ पे कैलकुलेशन कर रहे हैं उसमें सेल भी रेफर कर सकते हैं। यानी कि आप फाइव ना लिखकर फाइव जहां पर लिखा है वो बताएं, आप सेल का रेफरेंस दें, जैसे आप दें ए टू। तो यहां पर हम इस एग्जाम्पल को आगे बढ़ाते हैं। तो यहां पर मैंने दिया कांस्टेंट नंबर्स फाइव और सिक्स, इसकी बजाय मैं क्या लिखती, मैं लिखती A two plus A five, या मैं लिखती A one into C three plus G five. ठीक है, अब यहां पर क्या हो रहा है, this is known as cell reference. हम यहां पर किसको रेफर कर रहे हैं, हमने यहां कांस्टेंट नहीं दिया, हमने फाइव और सिक्स नहीं दिए, हमने फाइव और सिक्स जहां लिखे हुए हैं उस सेल को रेफर किया है। सेल को रेफर करते हैं सेल के नाम से। तो जहां फाइव लिखा था वो सेल था ए टू, मैंने फॉर्मूला में लिख दिया A two plus A five. तो ये क्या करेगा, ए टू में लिखी हुई वैल्यू और ए फाइव में लिखी हुई वैल्यू को प्लस करके आपको आउटपुट दिखा देगा। इससे क्या होगा कि अगर कभी भी आपने ए टू की वैल्यू चेंज करी या ए फाइव की वैल्यू चेंज करी तो ऑटोमेटिकली आपका रिजल्ट अपडेट हो जाएगा। समझ में आई ये चीज? फाइव और सिक्स हमने यहाँ पे लिखा तो ये कॉन्स्टेंट्स हैं हमारे, हमेशा फाइव प्लस सिक्स का आंसर सेम आएगा, चेंज नहीं आएगा। लेकिन A two plus A five का जो आउटपुट है वो चेंज हो सकता है क्योंकि वो डिपेंड करता है कि ए टू में क्या लिखा हुआ है और ए फाइव में क्या लिखा हुआ है। ठीक है, अगर ए टू ए फाइव में उस समय फाइव और सिक्स लिखा हुआ है तो फाइव प्लस सिक्स आएगा। अगर कभी भी आपने ए टू और ए फाइव में लिखी हुई वैल्यूज में कोई भी चेंज किया, फॉर एग्जाम्पल आपने आ, कर दिया फाइव की जगह सिक्स, तो सिक्स प्लस सिक्स होगा। ठीक है, आपके पास आउटपुट जैसे ही आपने चेंज किया अपने आप जहां भी ए टू को रेफर किया हुआ है, कहीं पर भी पूरे आपके इसमें Excel में कहीं पर भी ए टू को रेफर किया हुआ है और ए टू की वैल्यू फाइव से सिक्स हो गई तो अपने आप आउटपुट भी उसी के हिसाब का हो जाएगा। ठीक है, तो ये फायदा है सेल रेफरेंसिंग का कि कभी मैं कोई चेंजेस करूं, जैसे यहाँ पर मैं स्टूडेंट्स के मार्क्स लिख रही हूँ, फिर मैं उनका टोटल निकालूंगी, मैं उनकी परसेंटेज निकालूंगी, उनकी ग्रेड या डिवीजन निकालूंगी। ठीक है, तो उनके जो मार्क्स हैं वो कई जगह काम में आएंगे, उनके मार्क्स से ही तो टोटल निकलेगा और टोटल से ही परसेंटेज निकलेगी और परसेंटेज से ही ग्रेड निकलेगी, क्लास का रिजल्ट निकल कर आएगा, टॉपर फर्स्ट थ्री टॉपर्स कौन है वो निकल कर आएगा। तो सब कुछ किस पर है, उन मान लीजिए चालीस बच्चे हैं उस क्लास में, है ना, तो वो चालीस और पांच सब्जेक्ट हैं, तो चालीस इंटू पांच वो जो डेटा लिखा हुआ है ना उस पर डिपेंड करेगा। मान लीजिए एक बच्चे ने रीचेकिंग कराई, उसके नंबर बढ़ गए, तीन नंबर बढ़ गए, तो अगर तीन नंबर बढ़ गए तो क्या क्या चेंज होगा, उसका टोटल भी चेंज हो जाएगा, उसकी परसेंटेज चेंज हो जाएगी, क्लास का जो टॉपर है या क्लास का एवरेज जो रिकॉर्ड है वो चेंज हो जाएगा।
तो जहां जहां भी रेफरेंस की हुई होगी उस सेल की, मान लीजिए उस बच्चे के इंग्लिश सब्जेक्ट में मार्क्स बढ़ गए तीन नंबर, तो आपने वो लिखा हुआ है कहीं पर भी किसी सेल में, वो सेल जहां जहां रेफर हुआ है ना वो अपने आप ऑटोमेटिकली अपडेशंस हो जाएंगे। ये बताना चाह रहे हैं। अगर आप कांस्टेंट लिखते हैं, जैसे अगर मैं उसके मार्क्स की टोटल करती और लिखती 50 प्लस 55 प्लस ये प्लस वो, अब 50 से उसके मार्क्स हो गए 53, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, खुद जाके उसकी टोटल करनी पड़ेगी वापस से सही, 50 की जगह 53, फिर और भी आगे परसेंटेज सब चीजें अपडेट करनी पड़ती है ना। लेकिन यहाँ पर आप बस नंबर चेंज करेंगे, ऑटोमेटिकली इस सेल को जहां जहां रेफर किया हुआ है ना अपने आप चेंजेस हो जाएंगे। टोटल से परसेंटेज निकली है तो परसेंटेज अपडेट हो जाएगी, परसेंटेज से कुछ और निकला है वो सब चीजें अपने आप अपडेट हो जाएंगी, राइट। तो ये फायदा है सेल रेफरेंसिंग का। लेकिन जहां आपको कांस्टेंट से कैलकुलेशन करनी है आप वो कर सकते हैं। अब जैसे पाई आर स्क्वायर है तो रेडियस तो जो दी हुई होगी उसके आधार पर निकल जाएगी, सेल रेफरेंस कर लेंगे, लेकिन पाई की वैल्यू तो कांस्टेंट है, तो वहां पर कांस्टेंट आप लिखिए। जहां पर सेल से आपको करनी है वहां पे सेल को रेफर करिए। इस तरह से मिक्स एंड मैच करके भी काम किया जा सकता है, कैलकुलेशंस परफॉर्म करी जा सकती हैं। और ये चीज हम समझ गए कि सेल रेफरेंसिंग किसे बोलते हैं। सेल रेफरेंसिंग में हम सेल का जो नाम होता है उसको काम में ले सकते हैं। अब सेल रेफरेंसिंग करने के लिए जब हम फॉर्मूला लिख रहे हैं तो सेल का नाम आप देखिए क्या है और फिर टाइप करिए, बजाय इसके कि आप खुद टाइप करें। आप फॉर्मूला लिख रहे हैं, जब भी आपको सेल को रेफर करना है आप सेल पर क्लिक कर दीजिए, अपने आप उसका नाम आ जाएगा, है ना। अच्छा, आपको देखने की भी जरूरत नहीं है कि भाई ये जो सेल है ये किस कॉलम और किस रो को बिलोंग करता है। आप फॉर्मूला लिख रहे हैं, आप लिख रहे हैं इक्वल्स टू, इक्वल्स टू लिखा आपने, आपको ए टू टाइप करने की जरूरत नहीं है, आपको देखने की जरूरत नहीं है कि क्या लिखना है ए टू या ए थ्री, कुछ गलती भी होने के चांसेस नहीं रहेंगे। आप सीधे ए टू पे क्लिक कर दीजिए, अपने आप फॉर्मूले में उसका नाम आ जाएगा। फिर आप लिखिए प्लस, फिर आप ए फाइव पे क्लिक कर देंगे तो ए फाइव लिखा हुआ आ जाएगा। तो जब आप फॉर्मूला लिखते हैं और आपको सेल रेफरेंसिंग करनी है, सेल पर क्लिक करने पर अपने आप सेल का नाम फॉर्मूला आप लिख रहे हैं ना तो उसमें आ जाता है क्लिक करने से, राइट। तो ये चीज प्रैक्टिकली यहाँ करके देखें। चलिए अपनी वो शीट वन हम ओपन कर लेते हैं और शीट वन में हमने हम्म, यहाँ पर हमारे ये मार्क्स लिखे हुए हैं, तो ये मार्क्स हम लिख लेते हैं और फिर आगे कहीं जाके टोटल निकाल लेंगे, ठीक है। तो चलिए दो यहाँ पर मार्क्स लिखते हैं दो बच्चों के।
ये डेटा हमने एंटर कर लिया, ठीक है। अब चलिए करते हैं, टोटल निकालते हैं। यहां पर हम क्या निकाल रहे हैं, टोटल मार्क्स, राइट। तो टोटल मार्क्स निकालने के लिए हमने यहां पर लिखा इक्वल्स टू और फिर हमने क्लिक कर दिया इस सेल पर, तो देखिए अपने आप सी फाइव लिखा हुआ आ गया। फिर हमने लिखा प्लस, फिर हमने इस सेल पर क्लिक कर दिया, इसका भी नाम आ गया, फिर प्लस, फिर साइंस वाले मार्क्स पे, फिर प्लस, और फिर मैथ्स वाले मार्क्स पे, और हो गया हमारा C five, D five, E five, F five, चार सब्जेक्ट्स में मार्क्स थे। एंटर किया तो इसके टोटल मार्क्स आ रहे हैं three two three point fifty, यानी कि चार सौ में से इसके मार्क्स कितने हैं, तीन सौ तेईस। कैसे किया हमने, एक तो तरीका था हम इक्वल्स टू लिखें, फिर हम लिखते fifty six point zero zero plus sixty seven point जो भी होते। अभी सिंपली इक्वल्स टू लिखते ही फॉर्मूला स्टार्ट हो गया, क्लिक करते जाइए, प्लस करना है तो प्लस हम लिखते जा रहे हैं, और ये देखिए तो ये दोनों, ये देखिए मार्क्स हमारे पास टोटल निकल के आ गया। कितना आ रहा है इसका, ढाई सौ आ रहा है, two fifty point zero zero. Let से यहाँ पर देखिए सिक्सटी पॉइंट जीरो जीरो है, तो लेट से इसके मार्क्स हमने कर दिए सिक्सटी पॉइंट फाइव, तो अपने आप इसका हो गया two fifty point five zero. Let से यहां पर इसके मार्क्स हमने कर दिए सिक्सटी नाइन, तो अपने आप यहां पे हो गया टू फिफ्टी टू। तो क्या हो रहा है, सेल रेफरेंसिंग करने से जब भी हम सेल की वैल्यू में चेंज करेंगे तो जहां भी उस सेल को रेफर किया गया है उस कैलकुलेशन में अपने आप अपडेशंस हो जाएंगे। तो इस तरह से फॉर्मूला लिखते हैं, तो आप प्रैक्टिस कीजिएगा छोटे-छोटे फॉर्मूलाज प्लस माइनस के, डिवीजन के, और इस तरह से एक रिपोर्ट कार्ड बना के प्रैक्टिस कीजिएगा। टोटल निकालनी है, परसेंटेज निकालनी है, ये सब करेंगे आप तो आपका जो फॉर्मूलाज लिखने का इसमें तरीका है, सेल को रेफर करने का तरीका है, वो सब अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। चलिए बच्चों, आज समय पूरा हो गया है, आज की कक्षा में बस इतना ही। धन्यवाद।